जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मोहन और आप देख रहे हैं Digitech education. आज हम लोग बात करेंगे weathering of rocks क्या होता है, weathering of rocks कितने टाइप की होती है, और उससे पहले हम लोग बात करेंगे क्या वेदरिंग और इरोजन सेम चीज़ है या दोनों अलग-अलग है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम weathering of rocks आखिर में होता क्या है। तो वेदरिंग जो है, आप कंफ्यूज नहीं होएगा। वेदरिंग जो है यहाँ पर एक टर्म, टर्म है जो कि हम जियोलॉजी के अंदर यूज़ करते हैं। वेदरिंग का सिंपल सा जो मीनिंग है, जो बेसिक सी डेफिनेशन है, वो सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं। वेदरिंग में क्या होता है, वेदरिंग प्रोसेस एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें कि जो बिगर साइज का रॉक्स होता है, ठीक है, या जो चट्टान होती है, वो छोटे-छोटे रॉक्स में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। मीन्स वेदरिंग हमारी एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें लार्जर रॉक्स क्या करता है, छोटे-छोटे रॉक्स का फॉर्मेशन कर देता है, ये बोल सकते हैं स्टोन्स में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। ये तो सिंपल से बिल्कुल बच्चों वाली डेफिनेशन हो गई, लेकिन हम बात करेंगे थोड़ी स्टैंडर्ड वाली डेफिनेशन की, और वो क्या कहती है कि वेदरिंग प्रोसेस जो है हमारी ओकर्स, जो वेदरिंग प्रोसेस है वो कहाँ पर होती है, वो हमारी या तो अर्थ पर होती है या फिर अर्थ के सरफेस पर होती है। जैसे देखना, या तो वेदरिंग प्रोसेस यहाँ पर होगी या इसके थोड़ा सा अंदर, मीन्स इसी के आजू बाजू कहीं पर आपको देखने को मिलेगी। मीन्स वेदरिंग प्रोसेस हमारी जो होती है या तो अर्थ सरफेस पर होती है या अर्थ सरफेस के थोड़ी सी अंदर होती है। और उसमें क्या होता है, इसकी वजह से जो हमारा लैंडस्केप होता है, that is अर्थ का जो शेप होता है, that is अर्थ नहीं बोल सकते क्योंकि अर्थ बहुत बड़ी है, लेकिन किसी पर्टिकुलर जो एरिया है उसका शेप वहां पर आपको, अ, चेंजेस देखने को मिलेगा। उस, इस एरिया में सपोज जो भी रॉक्स थी, यहाँ पर अगर वेदरिंग हुई है तो इस एरिया की जो रॉक्स है उसमें आपको चेंजेस देखने को मिलेगा, ठीक है। ये तो गई बिल्कुल बेसिक सी बात। अब हम बात कर लेते हैं वेदरिंग की स्टैंडर्ड डेफिनेशन, आखिर में वेदरिंग क्या होती है। तो वेदरिंग जो है एक physical डिसइंटीग्रेशन है या फिर केमिकल अल्ट्रेशन है। physical डिसइंटीग्रेशन मतलब कि इस प्रकार का प्रोसेस या इस प्रकार का फिनोमिना जिसको हम नेकेड आई से देख सकते हैं, ठीक है। जिसमें देखो physical डिसइंटीग्रेशन में क्या होगा, ये बड़े साइज का जो रॉक्स था ये छोटे-छोटे स्मॉल पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को बोला है हमने क्या, physical डिसइंटीग्रेशन। केमिकल अल्ट्रेशन के मतलब क्या हुआ कि केमिकली इस रॉक्स के अंदर कुछ चेंजेस आएंगे, उसको हमने क्या बोला है, केमिकल अल्ट्रेशन।
ठीक है, और इसी दोनों प्रोसेस के कॉम्बिनेशन को हमने नाम दिया क्या, वेदरिंग। तो आई होप यहाँ तक आप आपको क्लियर हो गया होगा वेदरिंग क्या है। तो वेदरिंग एक physical डिसइंटीग्रेशन या फिर केमिकल अल्ट्रेशन है जो कि रॉक्स पर, सरफेस पर होती है। ठीक है, अब बात करते हैं हम इरोजन। तो इरोजन क्या है? इरोजन हमारा एक physical रिमूवल है, मींस बोल सकते हैं इरोजन एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें हमारा physical removal and transportation of weathered material, means जो वेदरिंग, सपोज इस रॉक्स की वेदरिंग हो चुकी है, तो वेदरिंग हुई तो इसमें से कुछ जो डिसइंटीग्रेटेड पार्टिकल्स है उनका physical रिमूवल और इस प्लेस से दूसरे प्लेस पर ले जाने को, इस प्लेस सपोज यहाँ पर पहले ये डिसइंटीग्रेटेड मटेरियल यहाँ था, अब यहाँ से यहाँ पर पहुँच गया, तो इस मटेरियल का इस प्लेस से इस प्लेस पर पहुँचने को ही हम क्या बोलते हैं, इरोजन बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आप डेफिनेशन देख सकते हैं कि physical removal and transportation of weathered material by, अब देखो कोई भी एजेंट्स हो सकते हैं, एजेंट्स मीन्स जो कि इरोजन करवा रहे हैं, कौन-कौन से हो सकते हैं, हमारे वाटर, विंड, आइस या फिर ग्रेविटी। ठीक है, ये सारे हमारे एज ए एजेंट काम करेंगे, किसके लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, किसका, वेदर्ड मटेरियल का। ठीक है, तो I hope यहाँ तक चीज क्लियर हो गई हो। बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है एक और वेदरिंग की, और वो क्या है, physical and the chemical process that break downs rock on earth surface. Means यह तो बोल सकते हैं हम ऐसी प्रोसेस जो कि physical हो या फिर केमिकल हो, जिसकी मदद से बड़े साइज का जो रॉक है वो छोटे साइज में कन्वर्ट हो जाए, उसी को क्या बोला गया है, वेदरिंग बोला गया है। अब आपको वेदरिंग से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पर नहीं होगा। ठीक है, आइए अब बात कर लेते हैं हम कि वेदरिंग आखिर में हमारी कितने टाइप्स की होती है। सो टाइप्स ऑफ वेदरिंग की बात करें तो वेदरिंग जो मोस्ट प्रोबेबली होती है, जो मेजर टाइप है वो तीन टाइप की होती है, डेट इज मैकेनिकल वेदरिंग या फिर उसको हम बोलते हैं physical वेदरिंग। क्लियर है। दूसरा है केमिकल वेदरिंग। क्लियर है। तीसरा है बायोलॉजिकल वेदरिंग। ठीक है, अब मैं इनके बारे में आपको थोड़ा-थोड़ा बता देता हूं, फिर हम इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हम मैकेनिकल वेदरिंग या फिर physical वेदरिंग। तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो physical वेदरिंग या फिर मैकेनिकल वेदरिंग में क्या होता है, physical disintegration and reduction in the size of the rocks. ध्यान देना, ये इतनी बड़ी साइज थी रॉक्स की, तो इसके अंदर physical डिसइंटीग्रेशन आपको देखने को मिलेगा, मींस इस रॉक्स की जो साइज है वो आपको छोटी-छोटी देखने को मिलेगी। तो ये जब साइज छोटी-छोटी हुई है।
और साथ में इसके अंदर कोई भी केमिकल चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार की वेदरिंग को बोलते हैं हम physical वेदरिंग या फिर मैकेनिकल वेदरिंग। क्लियर हुआ? डेफिनेशन पढ़ेंगे आप तो और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। मैकेनिकल वेदरिंग में भी अलग-अलग टाइप्स हैं और कौन-कौन से टाइप्स हैं वो मैं आपको एक बार पहले बता देता हूँ, फिर हम लोग इनको डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो पहला है एक्सफोलिएशन, जो टाइप्स ऑफ मैकेनिकल वेदरिंग के अंदर है, मींस जो हमारा मैकेनिकल वेदरिंग है उसके अंदर एक्सफोलिएशन पहला टाइप, दूसरा है फोस्ट वेजिंग, तीसरा सॉल्ट वेजिंग एंड चौथा है टेम्परेचर चेंजेस की वजह से जो होता है, एंड पांचवा एब्रेशन। ठीक है, तो ये सारे हमारे मैकेनिकल वेदरिंग के टाइप्स है। क्लियर है? फिर हम बात कर लेते हैं केमिकल वेदरिंग की। तो केमिकल वेदरिंग में क्या होता है, एक ऐसी प्रोसेस बोल सकते हैं हम जिसमें केमिकल्स की मदद से वो जो डिसइंटीग्रेशन हो रहा है। जैसे कि यहाँ पर डेफिनेशन आप देखेंगे कि chemical weathering decomposes, dissolve, alters और वीकेन द rocks. ठीक है, वो डिसइंटीग्रेट कर देगा, तोड़ देगा, चेंजेस कर देगा या रॉक्स को कमजोर कर देगा। किसकी मदद से? केमिकल प्रोसेस की मदद से। ठीक है, और साथ में उसमें कुछ, अ, रेसिडुअल भी बचता है बाद में। जब केमिकल प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद में कुछ रेसिडुअल उसके अंदर बचेगा। ठीक है, ध्यान देना केमिकल प्रोसेस कौन-कौन सी हो सकती है केमिकल वेदरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल, वो है carbonation, hydration, hydrolysis, oxidation and solution. ये सारी जो प्रोसेस है ये हमारी केमिकल वेदरिंग में मददगार होती है, या टाइप्स ऑफ केमिकल वेदरिंग इनकी वजह से होता है। ठीक है, and last one is biological weathering. जैसे कि नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा, बायोलॉजिकल मीन्स बायो, माइक्रोब्स की मदद से अगर कोई सी, अ, प्रोसेस होती है तो उसको हम बायोलॉजिकल बोल देते हैं। तो ऐसे ही जो यहाँ पर वेदरिंग है, अगर वेदरिंग हमारी बायोटिक थिंग्स की वजह से हो रही है, ठीक है, या लिविंग बींग्स की वजह से हो रही है, अ, तो उनको माइक्रोब्स हो गए, प्लांट्स हो गए, उनकी वजह से होगी तो उसको हम बायोलॉजिकल वेदरिंग बोल देंगे। एग्जाम्पल के तौर पर आप देख सकते हैं organic activities from lichen, algae, rock disintegration by plant और रॉक ग्रोथ। ठीक है, तो ये सारे इनकी क्या हो गया, हमारे बायोलॉजिकल वेदरिंग में आ गए। I hope चीजें यहाँ तक आपको क्लियर हुई होगी। तो हमने इस वीडियो में क्या बात करी, इस वीडियो में हमने बात करी वेदरिंग क्या है, फिर हम लोगों ने बात करी टाइप्स ऑफ वेदरिंग के बारे में, और उससे पहले हमने डिस्कस किया था इरोजन और वेदरिंग। ध्यान दीजिएगा वेदरिंग और इरोजन में डिफरेंस है। ठीक है, वेदरिंग क्या है, वेदरिंग डायरेक्ट डिसइंटीग्रेशन है किसी पार्टिकल का, और इरोजन क्या है, उस डिसइंटीग्रेट पार्टिकल का जो एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर ले जाने की प्रोसेस को क्या बोला गया, इरोजन बोला है। आई होप चीज़ें यहाँ तक आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे, डिटेल में डील करेंगे टाइप्स ऑफ वेदरिंग को, आप लोग उसको भी ज़रूर देखिएगा।